तो केंदर समय देश के कई राज्यों में सत्ता चलाने वाली भारतिय जंता पार्टी आज अपना स्थापना दिवस मना रही है पार्टी के 41 स्थापना दिवस के अफसर पर प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी ने बीजेपी के कारे करताओं को संबोधित किया प्रेम शुकला ने आज अस्थापना दिवस है इस पर बातचित करने के लिए हमारे साथ मौझूद हैं बीजेपी से वरिश नेता प्रेम शुकला जी इनसे बात करते हैं आज अस्थापना दिवस है इस मौके पर प्रदान मंतरी ने भी संबोधित किया क्या कुछ खास रहा तीकि प्रदान मं परिश्रम के संस्थापना में डॉक्टर शेमा प्रसाद मुकर जी पंडित दिन्दयाल उपाध्या से लेकर आदरनी अटल जी आडवानी जी डॉक्टर मुरी बनहर जोशी जी तुंदरतिक बंडारी जी इस तरह से जो हमारे भारती जनता पार्टी के संग्ठन को दो सीट परिश्रम के संदर में और किस तरह से हमको भविश्य में आगे बढ़ना है किस तरह से जो है भारती जनता पार्टी को सेवा के माध्यम से जो है संग्ठन को का विस्तार सतत जनसेवा के माध्यम से करना इस अंदर में प्रधान मंत्री जी ने विस्तार से मारध दरशन किया अगर देखा जाय तो भारती जनता पार्टी देश की सबसे बड़ी पार्थी है प्रधान मंतुरी ने तमाम योजनाओं के बारे में भी कहा चाहे वो आयुशमान भारती योजना हो, जंधन योजना हो, क्या आपको लगता है कि इन तमाम चीजों का प्रभाव पड़ेगा जंता पर? निश्चत तोरपर इसका प्रभाव पड़ा है, दोहजार चौदा से दोहजार उननीस के बीच में भारती जंता पार्टी की सरकार के खलाफ एंटी इंकम्मेंसी होने के बजाए, अगर प्रो इंकम्मेंसी हुई, तो उसका एक में वो कारण है कि भारती जंता पार्टी में आ निदी के माध्यम से किसानों के खाते में पैसे ट्रांस्पर हो हो, चाहे लपीजी गैस जो है गरीबों के घर पहुंची हो, तमाम योजनाओं के माध्यम से जन कल्यान को सच्मुच जो है जनता के कल्यान के लिए जन कल्यान कारी योजनाओं का क्रियान में जिस तरह से सफ प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट